भाई आप सभी को हैप्पी दशहरा। और जब हम बात करते हैं दशहरा की तो हमारे मन में वो कुछ ख्याल आता है राम जी का और रावण का, कि राम जी ने रावण को मार दिया, अच्छाई की बुराई पर जीत हो गई और ये सारी चीज़ें। लेकिन क्या आपको पता है, ऑब्वियसली आपको पता है, आपने सुना भी होगा कि रावण बहुत महान आदमी था, महान ब्राह्मण था, ये था वो था। उसने कुछ ऐसी बातें कही हैं जो कि आज भी लोग झुठला नहीं पाते हैं। हालांकि वो राक्षस था, बुरा आदमी था, लेकिन जो उसका ज्ञान था ना वो बहुत ही उच्च कोटि का था। तो आज मैं आपको तीन ऐसी बात बताने वाला हूँ रावण की जिससे हो सकता है आप अग्री करें या ना करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा कड़वी बातें हैं, बहुत ज़्यादा कड़वी बातें हैं, इतनी ज़्यादा कड़वी बातें हैं कि हो सकता है कि आप आपका खून खौल जाए, इतनी ज़्यादा ये औरतों के बारे में रावण ने कही थी। क्या रावण ने ऐसी बात कही कि जिससे खून खौल जाएगा? आइए सुनते हैं। सबसे पहली चीज़ रावण कहता है कि भाई जो स्त्रियां होती हैं ना, ध्यान से सुनना, कि जो स्त्रियां होती हैं वो झूठी होती हैं, उन पर विश्वास आप कर ही नहीं सकते, वो कब पलट जाएं इसका कोई भी भरोसा नहीं है। तो कभी भी स्त्रियों पर भरोसा मत करना, क्योंकि वो आपको उलझा देंगी और ऐसा उलझा देंगी कि आप सुलझ नहीं पाओगे। ये बिल्कुल लाइन कही थी रावण ने। मैं इस पे कितना भरोसा करता हूँ या कितना इस पे अग्री करता हूँ, ये मेरी बात छोड़िए, आप कितना करते हैं कितना नहीं करते हैं ये आपके ऊपर है। क्या आप मानते हैं कि जो आजकल स्त्रियां हैं, जो लड़कियां हैं, वो फंसा रही हैं लड़कों को? क्या आपको ये चीज़ लगती है कि वो लोगों को, लड़कों को बर्बाद कर देती हैं? पहले वो ऐसा दिखाती हैं कि वो बहुत ज़्यादा है ना खुश हैं उनसे, या प्यार की बात ले लीजिए, वो लड़कों को दिखाती हैं कि मैं बहुत खुश हूँ तुमसे, लेकिन वो कभी उनको धोखा दे देती हैं। क्या ऐसा होता है? देखो, मैं मानता हूँ कि लड़के भी ऐसा करते हैं, तो ये चीज़ कहना कि लड़कों पे भरो लड़कियों पे भरोसा नहीं किया जा सकता, लड़कियाँ झूठी होती हैं, तो झूठे तो लड़के भी होते हैं। हम लड़के कौन से दूध के धुले हुए हैं, हमने कौन सा तीर मार दिया, हम कौन से राजा हरिश्चंद्र के बेटे हैं या पोते हैं? नहीं ना, नहीं है ना ऐसा। लेकिन हाँ, अगर बात रावण ये कह रहा है कि स्त्रियाँ झूठी होती हैं, तो क्योंकि क्योंकि वो मनुष्य में आई जाती हैं, तो मैं बोलता हूँ कि हाँ स्त्रियाँ झूठी होती हैं, क्योंकि वो मनुष्य में उनकी गणना गणना होती है, काउंटिंग होती है। और लड़कों की भी मनुष्य में होती है, जो पुरुष होते हैं उनकी भी होती है, तो पुरुष भी झूठे हैं। लेकिन यहाँ पर हम स्त्रियों की बात करें तो मैं इसमें कहीं ना कहीं अपनी सहमति दिखा सकता हूँ कि हाँ बात वो कह रहा है तो थोड़ी बहुत तो उसने बात सही की है। दूसरी चीज़ जो रावण कहता है स्त्रियों के बारे में, ध्यान से सुनना, कि जो स्त्रियां होती हैं उनके मन में कोई भी बात नहीं पचती, वो अपने दिल में कोई बात छुपा कर रख ही नहीं सकती, चाहे कितनी भी इम्पोर्टेंट बात क्यों ना हो, चाहे उन उसका उन उनका क्यों ना भला हो, चाहे बुरा हो, चाहे वो बर्बाद ही क्यों ना हो जाए, चाहे अपने परिवार को क्यों ना लेके डूब जाए, लेकिन फिर भी वो कोई बात छुपा नहीं पाती और अपनी बात दूसरों को बता ही देती हैं और दूसरों की बात तो बता ही देती हैं। यानी कि जो सीक्रेट्स होते हैं ना, वो नहीं छुपा सकती।
तो इस पर काफ़ी ज़्यादा मैं सहमति दिखाऊंगा और सही मायने में जो मैंने अभी तक देखा है, आप हो सकता है इसे डिसएग्री कर दें या एग्री करें, वो आपकी ऊपर है, वो आपका मन है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो लड़कियां होती हैं, जो औरतें होती हैं, उनके मन में कंपैरेटिवली बात नहीं पचती। हालांकि लड़के भी बात लीक करते हैं, ऐसा नहीं कि लड़के बात नहीं लीक करते, लेकिन कंपैरेटिवली अगर आप क्या बोलते हैं उसको, तुलनात्मक तौर पर अगर देखें तो हाँ, शायद लड़कियां थोड़ा सा ज़्यादा चीज़ों को बता देती क्योंकि उनके अंदर बात पचती नहीं। और ये तो लड़कियां भी एक्सेप्ट करती हैं कि बात नहीं पचती, मन कर रहा है बता दूं, पेट में गुड़गुड़ हो रही है, पेट में ना दर्द हो रहा है, किसी को किसको बताऊं ये चीज़। इसीलिए उनको सीरियल्स अच्छे लगते हैं, इसीलिए उनको उनकी मंडली बैठती है। कभी भी देख लेना, जो चार लड़कियों का, चार औरतों का जो समूह होगा, ग्रुप होगा, वहाँ पर चुगलियाँ चलेंगी, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। हालांकि लड़के भी करते हैं, मैं इससे मना नहीं कर रहा, लेकिन लड़कों में ये चीज़ थोड़ी कम होती है। बताइएगा ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में। तीसरी चीज़ जो कि रावण ने बहुत इंपॉर्टेंट बात कही, ध्यान से सुनना, कि जो स्त्रियां होती हैं वो काफ़ी स्वार्थी स्वभाव की होती हैं। उनमें स्वार्थ का पूरा पूरा है ना, मतलब भरपूर मात्रा में उनके अंदर स्वार्थ भरा हुआ होता है और वो अपने स्वार्थ के लिए कुछ भी करने को उतारू हो सकती हैं। वो अपने स्वार्थ के लिए कुछ भी कर सकती हैं अगर वो अपनी पे आ जाएं तो। तो क्या लड़कियां स्वार्थी होती हैं या नहीं होती, इसका तो मैं आप पे छोड़ूंगा। मैं इस पे ज़्यादा अग्री नहीं करूंगा क्योंकि फिर भी वो ना काफ़ी यूनिवर्सल बात हो जाएगी, क्योंकि लड़के भी स्वार्थी होते हैं। लेकिन बात यहाँ पर है कि क्या लड़कियाँ ज़्यादा होती हैं, तो अब वो डिपेंड आप पे करता है, आपके थॉट्स क्या हैं, आपके थॉट्स क्या नहीं हैं। ये रावण ने ऐसी चीज़ कही थी कि भाई जो लड़कियां होती हैं वो थोड़ी स्वार्थी ज़्यादा होती हैं। जब उनको अपना स्वार्थ होता है तो आपको दिखाएंगी कि वो आपकी ही हैं, आपके लिए कुछ भी करेंगी, जो हैं बस आप ही हैं उनके लिए। लेकिन जब उनका स्वार्थ पूरा हो जाता है तो भाई आप कौन हैं, आप हमारे हैं कौन, आप क्या लगते हैं। तो वो जो आओ सनम और जाओ सनम वाली बात है, शायद रावण ने कहने की कोशिश की हो। ये मेरी एक्सप्लेनेशन है भैया, हो सकता है मैं गलत हूँ या हो सकता है रावण गलत हो सकता है आप सही हो या हो सकता है आप भी गलत हो। तो ये ये तीन चीज़ें स्त्रियों के बारे में रावण ने कही। हालांकि रावण ने ये सारी चीज़ें स्त्रियों के बारे में कही, लेकिन मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि स्त्रियों के बारे में आप कितनी ही बुराई क्यों ना कर ले, लेकिन उनके अंदर एक अच्छाई ज़रूर होती है। लोग कहते हैं कि जो स्त्रियाँ होती हैं वो कमज़ोर होती हैं, वो कुछ नहीं कर सकती। तो पहली चीज़ तो ये कि हम ही लोग उनको कमज़ोर करते आए हैं ना, हमने कभी उनको शिक्षा प्रदान करवाई जितनी रिक्वायर्ड थी उनको, ना आज के टाइम पे भी लोग क्या करते हैं, लड़कियों को मार देते हैं क्योंकि लड़कियां चाहते नहीं हैं वो। शादी करने के लिए लड़की चाहिए है ना, गर्लफ्रेंड बनाने के लिए लड़की चाहिए और बाकी कुछ अन्य संबंध बनाने के लिए लड़की चाहिए, मगर लड़की पैदा कोई नहीं करना चाहता, बेटी कोई नहीं चाहता है। तो इस पर भी थोड़ा जोर डालिएगा आप। और एक और चीज़ मैं लड़कियों के बारे में कहना चाहूँगा जो कि लड़कों में चीज़ नहीं होती, कि जब बात आती है ना ब्रेवरी की, जब बात आती है ना कि किसी चीज़ से लड़ना है, जुझारूपन, जो होता ना रवैया, वो लड़कियों में ज़्यादा होता है। जब कभी भी देख लेना मुसीबत आती है तो एक लड़का शायद पीछे हट जाए फैमिली में, लेकिन जो औरत होती है ना वो कुछ भी कर गुजरने को उतारू होती है। कभी आपकी लड़ाई हो जाए तो आपके पापा बेशक कह दें कि छोड़ यार ठीक है, लेकिन आपकी माँ ऐसी होंगी जो कहेंगी कि चल मैं देखती हूँ कौन है। तो ये देवी माँ का रूप होता है स्त्रियों में। काली माँ का भी रूप आ जाता है, तो जब वो आता है तो फिर कोई नहीं बचता है। हमारी जब मम्मी भी गुस्सा होती हैं फिर तो कोई भी आ जाओ, चाहे पापा हैं चाहे तुम हो जाओ, कोई भी हो, फिर नहीं छूटता कोई। तो ये चीज़ है, लेकिन हमने औरतों को दबा के रखा हुआ है, हमने कभी उनको पावर देने की कोशिश ही नहीं की, हमने उनको यही नौकरानी मान के रखा हुआ है। तो भाई जिसको जैसा ट्रीट करोगे तो वैसा ही तो वो ढलता रह, हो जाएगा ना। लेकिन औरतों में बहुत पावर होती है, मैं सच बता रहा हूँ, मैं इस चीज़ पे लड़कियों के रिस्पेक्ट करता हूँ। मेरा टेक यही है कि हमेशा जितनी भी आ, है ना, जितने भी ज्ञान दिए गए वो सारी लड़कियों पे दिए गए कि पवित्र लड़कियों के कौन-कौन से लक्षण होते हैं और ऐसी लड़कियों के वैसी स्त्रियों के कौन से लक्षण होते हैं। तो हमेशा से उंगलियां उठाई गई हैं स्त्रियों पर, पता नहीं क्यों स्त्रियों पे ही उठाने की ज़रूरत क्यों आन पड़ी थी सबको। और आज भी लोग लड़कों पे ज्ञान कम देते हैं, लड़कियों पे ज़्यादा देते हैं। उनमें से शायद एक मैं भी हूँ, तो ठीक है, आ, पता नहीं ऐसा क्यों होता है। कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है इन तीनों में से कि आप किसी चीज़ में अग्री करते हैं। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ रावण ने क्या कहा था। रावण पहला कहता है कि रावण कहता है कि भाई जो औरतें होती हैं वो झूठी होती हैं। दूसरी चीज़ रावण कहता है कि जो औरतें होती हैं उनके पेट में कोई बात नहीं पचती। और तीसरा रावण कहता है कि जो औरतें होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्वार्थी होती हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कितनी चीज़ों से आप अग्री करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके बताइएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि आपके अंदर खून खौला है, लेकिन फिर भी अगर आप तर्क देंगे और तर्क से बात करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। धन्यवाद।